आप सभी साधक और साधिका बहन को मेरा सादर प्रणाम स्वीकार हो। आज मैं आप सबके समक्ष एक ऐसी चमत्कारी अप्सरा की साधना को लेकर आया हूँ, जिसे करने के बाद आपकी जो भी ख्वाहिश है, आपका जो भी सपना है, आपका जो भी मुराद है, ये चमत्कारी अप्सरा जो है पलक झपकते ही पूरी कर देती है। ये चमत्कारी अप्सरा आपको रातों रात करोड़पति बना देती है। आपको जितना भी पैसे की जरूरत है आप इसे बोल कर देखिए, आपके पलक झपकाने से पहले उतना पैसा आपके समक्ष रखा हुआ मिलेगा। और इस चमत्कारी अप्सरा की साधना कोई भी सिद्ध कर सकता है, चाहे वो नया साधक हो, पुराना साधक हो, स्त्री हो, पुरुष हो, नर हो, नारी हो, किन्नर हो, किन्नरी हो, एक छोटा बच्चा भी इस चमत्कारी अप्सरा की साधना को सिद्ध कर सकता है। और इस चमत्कारी अप्सरा का नाम है कामाग्नि अप्सरा, जो कि सिर्फ 108 बार मंत्र बोलते ही आपके समक्ष खड़ी हो जाती है। आप इस चमत्कारी अप्सरा की साधना कहीं पर भी खोज लीजिए, किसी भी किताब, मौलाना, ओझा, पंडित, तांत्रिक, अघोरी, यूट्यूब, गूगल, किताब, कहीं पर भी अगर आपको मिल जाता है चमत्कारी अप्सरा का मंत्र, विधि विधान, नाम, तो आप मुझे बताइए, मैं अपना चैनल डिलीट कर दूंगा। और यह साधना 1,01,001% डंके की चोट पर सिद्ध होगा ही होगा, क्योंकि मैं आपके समक्ष वही साधना लेकर आता हूं जो कि मैंने किया होता है या मेरी गुप्त शक्तियों द्वारा मुझे प्राप्त होता है। मैं कोई भी आडम पाखंड किताबी ज्ञान लेकर नहीं आता हूं और ना ही मैं किसी का समय व्यर्थ करता हूं। यह साधना 1,01,001% डंके की चोट पर सिद्ध होगा ही होगा, क्योंकि मेरी मुंह से निकली वाणी पत्थर पर लिखी हुई लकीर है, जो कि 1,01,001% सत्यता का प्रमाण देती ही देती है। और यह चमत्कारी अप्सरा क्या क्या करती है, ध्यान से सुनिए। यह अप्सरा वशीकरण में महारथी है। इसका वशीकरण अगर कर दिया, किसी के ऊपर भी आपने इसको वशीकरण के लिए चला दिया, तो फिर यह काम करके ही लौटेगी, आपके चुटकी बजाते सामने वाला आपके वश में होगा। इसका वशीकरण इस दुनिया में कोई भी नहीं काट सकता। इस चमत्कारी अप्सरा का जो वशीकरण है, इसको इस दुनिया में कोई भी नहीं काट सकता है। उसके बाद में यह पैसे से भरा जो गोडाउन होता है, एक जगह से दूसरे जगह, बस आप पलक झपकाओ, आपका एक जगह से दूसरे जगह उस पैसे से भरा गोडाउन हो जाएगा। आपको पैसे की जरूरत है, बस आप इस चमत्कारी अप्सरा को बोल कर देखो, आपने चुटकी बजाया नहीं कि उतना पैसा ये आपके समक्ष लाकर रख देगी। यह आपको मारण, मोहन, उच्चाटन, वशीकरण, स्तंभन, विद्यूषण, शांतिक्रम, षटक्रम में षटक्रम करती है। और षटक्रम की ये तो बेताज बादशाह है, इसको षटक्रम में कोई हरा ही नहीं सकता। उसके बाद में यह आपको सट्टे का नंबर देती है। सट्टे में यह गली, दिसावर, गाजियाबाद, फरीदाबाद, मेन मुंबई, कल्याण, राजधानी, मिलन, मिलन नाइट, इन सभी का नंबर देती है। और इसका बताया हुआ सट्टे का नंबर 1,01,001% लगता ही लगता है, खुलेगा ही खुलेगा, आंख बंद करके लगा दीजिए। यह आपको लॉटरी के बारे में बताती है। लॉटरी में यह इंटरनेशनल और नेशनल दोनों ही लॉटरी का नंबर बताती है और इसका बताया हुआ नंबर आंख बंद करके लगा दो। यह आपको शेयर मार्केट के बारे में बताती है, कौन सा शेयर ऊपर जाने वाला है, कौन सा शेयर नीचे आने वाला है। उसके बाद में कोई भी आपको इंपॉर्टेंट फाइल पर, इंपॉर्टेंट फाइल जो है आपका उच्च अधिकारी का सिग्नेचर लेना है उस फाइल पर, या कोई फाइल को गायब करना है, या कोई इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट को एक जगह से दूसरी जगह करना है, या कोई इंपॉर्टेंट सामान को यहाँ से वहाँ करना है, बस आप चुटकी बजाओ, आपका काम हो जाएगा। उसके बाद में यह जो चमत्कारी अप्सरा है वो जो नीचे का जो धन होता है, जिसे कहते हैं गरा हुआ धन, जो जमीन के नीचे गरा हुआ धन होता है और गुप्त धन होता है, उसकी 1,01,000% सटीक जानकारी देती है। कैसे निकालना है, कब निकालना है, खुद ये निकाल कर भी दे देती है अगर आप इसको बोलोगे तो, क्योंकि इसकी खुद की एक सेना है जो कि इसके मतलब काम करती है इसके लिए। उसके बाद में यह आपको किसी का भी भूत, भविष्य और वर्तमान बता सकती है। कौन आने वाला है, किस लिए आने वाला है, उसके जेब में कितने पैसे हैं, पैसे का नंबर क्या है, सारा कुछ ये बता देगी। नोट का नंबर क्या है, वो इंसान क्या चाहता है, उसका past, present, future, history, geography, biology सब आपको ये बता देगी। यह आपको गुप्त औषधि का ज्ञान देती है। जो भी गुप्त औषधि होता है, जैसे गुप्त से गुप्त बीमारी का जो औषधि होता है, जड़ी और बूटी जो होता है, उसकी यह जानकारी देती है। और वह जड़ी बूटी की जानकारी यह पृथ्वी पर किसी के पास भी नहीं होगा जो आपके पास होगा। गुप्त से गुप्त बीमारी जो होता है, मात्र चुटकी बजाते आप ठीक कर दोगे। यह आपको गुप्त से गुप्त जो साधना होती है, जो आप साधना कर सकते हो, अप्सरा की जो साधना होती है वो, और दूसरी भी साधना ये आपको सिद्ध करवाती है। गुप्त से गुप्त आपको अमल सिखाती है, विद्याएं सिखाती है। ये आपको ऐसी ऐसी साधनाएं सिखाएगी, ऐसी ऐसी अप्सरा की साधनाएं सिखाएगी जो किसी के पास भी नहीं होगा इस दुनिया में, वो चीज आपको ये सिखाएगी। आपको कोई मतलब इंपॉर्टेंस नहीं दे रहा है, आप जहां भी जाते हो लोग आपको इग्नोर कर दे रहा है। आप किसी से बात भी करने जाते हो तो लोग आपसे वहां से उठकर चला जाता है आपसे बिना बात किए। तो आप बस इस चमत्कारी अप्सरा का मंत्र जाप करके देखो, फिर देखो चमत्कार क्या होता है। चाहे वो लड़का हो, लड़की हो, स्त्री हो, पुरुष हो, नर हो, नारी हो, किन्नर हो, किन्नरी हो, बच्चा हो, बूढ़ा हो, पशु हो, पक्षी हो, जो कोई भी आपको देखेगा तत्काल वशीभूत हो जाएगा, आपके पीछे पागल हो जाएगा। कोई मेरा भाई या बहन है जो कि जॉब का एग्जाम दे दे के थक चुका है, चाहे दुनिया का कोई भी एग्जाम हो, चाहे जॉब का एग्जाम हो, चाहे दुनिया का कोई भी एग्जाम हो, दे दे के थक चुका है लेकिन बार बार वो फेल हो जा रहा है, पास नहीं हो पा रहा है, तो बस इस चमत्कारी अप्सरा का मंत्र जाप करके देखो, फिर देखो चमत्कार। यहाँ मंत्र जाप किया नहीं कि सामने लिस्ट में आपका नाम होगा। कोई मेरा भाई या बहन है जो कि बार बार बीमारी से ग्रसित है, बहुत बड़ी बीमारी से ग्रसित है, लेकिन वो बीमारी ठीक नहीं हो पा रहा है, तो बस आप इस चमत्कारी अप्सरा का मंत्र जाप करके देखो, फिर देखो चमत्कार क्या होता है। बीमारी जड़ से गायब हो जाएगा। डॉक्टर को दिखा दिखा के थक चुके हो, दुनिया में जा जाकर जहां तहां जा जाकर पैसा बर्बाद करके थक चुके हो, तो बस इस चमत्कारी अप्सरा का मंत्र जाप करके देखो, फिर देखो चमत्कार क्या होता है आपके जीवन में। वो जो बीमारी होगा जड़ से खत्म हो जाएगा। आपने किसी को पैसा दिया है, वो पैसा दे नहीं रहा है, तो विथ इंटरेस्ट आपको पैसा देगा। आप पर किसी ने केस कर दिया, वो केस आप जीत जाओगे। आपका विवाह नहीं हो रहा तो विवाह हो जाएगा। आप पर संतान आपका नहीं हो रहा तो संतान आपका होगा। आपका जॉब नहीं लग रहा तो जॉब लग जाएगा। आपका बिजनेस नहीं चल रहा तो बिजनेस चलने लगेगा। हर एक तरीके से ये चमत्कारी अप्सरा आपकी मदद करती है। आपको पैसे की जरूरत है, ये आपको पैसे आपके पलक झपकते ही लाकर आपको देती है। ये आपको दुनिया का हर सुख प्रदान करने वाली यह अप्सरा है। यह आपकी हर ख्वाहिश आपके पलक झपकते ही पूरी कर देगी। आपकी हर एक मुराद, आपकी हर एक जो सपना आपने देख रखा है, आपकी हर एक इच्छा जो इसे कहते हैं, वह आपकी चुटकी बजाते ही पूरी कर देगी। ये चमत्कारी अप्सरा बहुत ही शक्तिशाली और पावरफुल अप्सरा है।
इसका जो माया जाल होता है और इसकी जो शक्ति है वह मतलब किसी के भी बस का बात नहीं है इसे रोक लेना। अगर आपने इसको चला दिया तो यह आपकी ज़िंदगी को एक कहते हैं ना लग्जरियस लाइफ जिसे कहते हैं वैसा बना देती है। यह आपको हर एक इच्छा, आपकी जो हर एक इच्छा है वह आपके कहने मात्र से, मतलब आपके सोचने मात्र से ही पूरी कर देती है। यह आपको लोगों के नज़र में भगवान बना देती है।
यह साधना आपको मंगलवार वाले दिन करना है और एकांत कमरे में करना है। आपके सिवा उस कमरे में ना कोई आएगा और ना ही जाएगा। आपको क्या करना है, गेरुआ कलर का आसन, गेरुआ कलर का वस्त्र पहन लेना है और इसमें चंदन का माला का प्रयोग किया जाता है। अगर चंदन का माला नहीं है तो रुद्राक्ष की माला का प्रयोग कीजिएगा। ये दो माला के बिना नहीं होता यह साधना। उसके बाद में आपको क्या करना है, 5 प्रकार का मिठाई, 5 प्रकार का फूल, 5 प्रकार का इत्र और 5 प्रकार का तेल आपको ले लेना है। उसके बाद में 5 प्रकार का तेल और 5 प्रकार का इत्र को मिलाकर पंचमुखा दीपक जो होता है वो आपको प्रज्वलित करना है और सामने रख देना है। उसके बाद में आपको क्या करना है, कमरे में थोड़ा सा लोबान और थोड़ा सा गूगल को जला देना है और कमरे को सुगंधिता बना देना है। उसके बाद में आपको क्या करना है, एक काला कपड़ा लेना है, 5 बाई 5, 2 बाई 2, जैसा आपकी श्रद्धा हो वैसा आप ले लीजिए, सामने रख दीजिए, सारा सामान उस पर रख दीजिए। मिठाई 5 प्रकार का, फूल 5 प्रकार का, उसके बाद में आपका इत्र 5 प्रकार का, उसके बाद में फल 5 प्रकार का। ये सब कुछ रखने के बाद में आपको क्या करना है, इस मंत्र का जाप करना है और सामने में चावल का ढेर बना लेना है गोल करके, ठीक है। 1 किलो चावल का ढेर बनाकर उसके ऊपर पंचमुखा दीपक को रखकर इस मंत्र का जाप करना है आपको। फिर देखना चमत्कार कैसे आपके समक्ष अप्सरा प्रकट होती है।
और इस चमत्कारी अप्सरा का जो मंत्र है ध्यान से सुनिए। मंत्र है ओम क्रीम एम क्लीम क्लीम कामाग्नि प्रियतमा आगच्छ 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 स्वाहा। तो साधना कीजिए, साधना 1,01,000% सिद्ध होगा ही होगा। गुरु प्रति प्रेम, गुरु प्रति आस्था, गुरु प्रति विश्वास बनाकर रखिए। सभी का भला कीजिए, बुरा किसी का भी मत कीजिए। साधना 1,01,000% डंके की चोट पर सिद्ध होगा ही होगा।